Hello and welcome to my YouTube channel the online education point. आज हम एक बार फिर आपके लिए जीके का प्रैक्टिस सेट नाइन लेकर आए हैं, जो Navy, airforce, NDA, DRDO, Delhi police, SSC, CGL के लिए इम्पोर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन, भारत को श्रीलंका से अलग करता है। आपके ऑप्शन हैं ए पाल्क जनसं जल संधि, बी सुंडा जल संधि, सी डोवर जल संधि, डी होर्मुज जल संधि। So the correct answer is A Palk जल संधि, यानी पाल्क स्ट्रीट, जो भारत और श्रीलंका को अलग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेकंड नंबर, भारत भारत सबसे लंबी स्थलीय सीमा किससे बनाती है, यानी किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा है? आपके ऑप्शन है ए चीन के साथ, बी नेपाल के साथ, सी भूटान के साथ, डी बांग्लादेश के साथ है। So the correct answer is D Bangladesh के साथ। भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा बांग्लादेश के साथ है, जिसकी लंबाई चार हजार नौ सौ छियानवे किलोमीटर है। कितना है? चार हजार नौ सौ छियानवे किलोमीटर। ठीक है। उसके बाद चीन के साथ है, जिसकी लंबाई है तीन हजार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर। आप इसको नोट कर लीजिएगा। बांग्लादेश के साथ चार हजार छियानवे और चीन के साथ तीन हजार चार सौ अट्ठासी और पाकिस्तान के साथ तीन हजार तीन सौ तेईस। और मैं सारे जो नेबरिंग कंट्री है उनको बता दे रहा हूँ। उसके बाद नेपाल है, ठीक, नेपाल के साथ एक हजार पाँच सौ एक हजार सात सौ इक्यावन किलोमीटर। उसके बाद म्यांमार है, ठीक है, म्यांमार के साथ एक हजार छः सौ तिरालीस किलोमीटर। उसके बाद भूटान है, भूटान के साथ भी है, जिसका लंबाई है छः सौ निन्यानवे किलोमीटर। अफगानिस्तान आ जाता है, जिसकी लंबाई है अफगानिस्तान के साथ एक सौ छः किलोमीटर। सबसे छोटी बाउंड्री अफगानिस्तान के साथ है और सबसे लंबी बांग्लादेश के साथ। ठीक, आप इसको याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, और इस टोटल सीमा की लंबाई हो जाती है पंद्रह हजार एक सौ छः किलोमीटर। आप इसको भी याद कर लीजिएगा। थर्ड नंबर देखते हैं, भारत सबसे छोटी स्थलीय सीमा बनाती है, यानी भारत एक सबसे छोटी स्थलीय सीमा किस देश के साथ बनाती है? तो मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया, डी अफगानिस्तान के साथ करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिसकी लंबाई है एक सौ छः किलोमीटर।
फोर्थ नंबर देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, तारों का रंग सूचक होता है, यानी तारों का कलर इंडेक्स होता है। आपके ऑप्शन है ए उसके ताप का, बी उसके घनत्व का यानी घनत्व यानी डेंसिटी, ताप यानी टेम्परेचर, सी उसके द्रव्यमान यानी मास का, डी इनमें से कोई नहीं। रंग सूचक यानी कलर इंडेक्स, कलर इंडेक्स को रंग सूचक, हिंदी में रंग सूचक कहते हैं। So the correct answer is A, correct answer A हो जाएगा। कलर कलर इंडेक्स से ही उसके ताप का माने उसके जो कलर वेरिएशन होता है कलर इंडेक्स पर, उससे तारों का यानी स्टार्स का ताप एंड टेम्परेचर को मेजर किया जाता है। फिफ्थ नंबर देखते हैं, भारत एवं पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा है। मैंने पिछले वीडियो में भी जीके का कवर कर ये क्वेश्चन कवर कर दिया है। सो, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, रेड क्लिफ। क्या हो जाएगा? रेड क्लिफ है, ठीक। और ये किनके नाम पर रखा गया था? तो ये एक ब्रिटिश वकील थे, ब्रिटिश वकील, उन्हीं के नाम पर रखा गया था, सर सिरिल रेडक्लिफ। आप नाम याद रखिएगा, सर सिरिल रेडक्लिफ। मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था, सर सिरिल रेडक्लिफ थे जो ब्रिटिश वकील थे, जो 17 अगस्त 1947, 17 अगस्त 1947 को ये डिसाइड हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं सिक्स नंबर, तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा राज्य कौन है? आपके ऑप्शन है A Meghalaya, B Manipur, C Nagaland, D Tripura. So the correct answer is D Tripura. Tripura है जो तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। सेवेंथ नंबर देखते हैं, भारत का सबसे निकटतम समुद्री पड़ोसी देश कौन है? आपके ऑप्शन है A Bangladesh, B Pakistan, C Indonesia या D Sri Lanka. So the correct answer is D Sri Lanka. Sri Lanka है जो सबसे नज़दीक में है। उसके बाद मालदीव है, मॉरिस मालदीव, ठीक है। तो श्रीलंका आया है नाम, तो इसके कैपिटल का नाम जान लेते हैं। जो कैपिटल इसके तो ऐसे दो कैपिटल है, एक समर होता है, एक विंटर में रखा जाता है। तो ठीक, अभी करंट में है श्री जयवर्धनेपुरा कोटा, आप इसको नाम को याद कर लीजिएगा, श्री जयवर्धनेपुरा कोटा, ठीक है।
और यहाँ के जो प्रेसिडेंट है श्रीलंका, श्रीलंका का प्रेसिडेंट जो गोटाबाया राजपक्षा, याद रखिएगा गोटाबाया राजपक्षा, गोटाबाया राजपक्षा। और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं जो महिंदा राजपक्षा, महिंदा राजपक्षा प्राइम मिनिस्टर हैं। यहाँ का करेंसी है श्रीलंकन रुपीज। ठीक, तो ये आप श्रीलंका से रिलेटेड जो फैक्ट्स है याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, रेड रेड क्लिफ रेखा का निर्धारण किस वर्ष हुआ था? तो मैंने पीछे भी बताया था कि रेड क्लिफ की जो रेखा था वो सर सीरियल रेड क्लिफ ने, जो ब्रिटिश वकील थे, उन्होंने 17 अगस्त 1947 को रखा था। So the correct answer is B. आप इसको नोट कर लीजिए। 9 नंबर देखते हैं, पृथ्वी से चंद्रमा का कितना भाग दिखाई देता है? आपके ऑप्शन है ए 45%, बी 55%, सी 57%, डी 65% है। So the correct answer is C. ये ये किसी किसी बुक में 59% भी लिखा रहता है। सो आप दोनों ही याद कर लीजिएगा, 57 या 59। ठीक, अगर ऑप्शन में 59 दिया है तो आप 59 मार दे, 59 क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट देखते हैं, दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी को किस नाम से जाना जाता है? दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी को किस नाम से जाना जाता है? आपके ऑप्शन है ए गोरे, बी ब्लैक, सी सीमा या डी क्षेत्रफल। So the correct answer is A गोरे, गोरे नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इलेवेंथ नंबर, बिग बैंग का सिद्धांत, बिग बैंग का सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, यानी बिग बैंग का सिद्धांत था वो किसने दिया था? आपके ऑप्शन है ए कॉल्ट ने, बी लत्साल ने, सी जेम्स विंस ने या डी जॉर्ज लेमिस्टर ने। So the correct answer is D George लेमी लेमिस्टर ने 1927 में ये बिग बैंग का बिग बैंग थ्योरी दिया था। ठीक, याद रखिएगा जॉर्ज लेमिस्टर ने 1927 में ये बिग बैंग थ्योरी दिए थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेल्व नंबर, भारत एवं चीन के बीच की सीमा रेखा है, यानी भारत एवं चीन के बीच की सीमा रेखा का नाम क्या है? आपके ऑप्शन है ए डूरंड रेखा, बी मैकमोहन रेखा, सी रेडक्लिफ रेखा या डी अड़तीसवीं समांतर रेखा समानांतर रेखा। So the correct answer is B McMahon रेखा। मैंने जो भारत के जितने भी रेखा थे, जो रेखा का नाम था डूरंड, रेडक्लिफ या एक और रेडक्लिफ होता है जिसमें अंत में रेडक्लिफ एक ये होता है डबल एफ अंत में, और एक ये होता है R A D C L I double F E होता है, अंत में ई लगता है। वो सबके बारे में मैंने पिछले वीडियो में कवर कर दिया है, आप उसको जाकर एक बार देख लीजिए। नेक्स्ट देखते हैं थर्टीन नंबर, पृथ्वी की आयु ज्ञात करने के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है? आपके ऑप्शन हैं A carbon C fourteen, B uranium dating, C अश्वान अश्वन विधि, डी इनमें से कोई नहीं। So the correct answer is uranium dating. Uranium जो डेटिंग होता है उससे पृथ्वी का आयु की पता हो पता लग होती है। ठीक है, अब कुछ लोगों को लग रहा है यहाँ पर करेक्ट आंसर ए होगा, लेकिन नहीं। जो कार्बन सी फोर्टीन यानी कार्बन डेटिंग होता है, इससे पेड़ पौधे को माने कितने पुराने हैं उससे उनको पता लगता है। अगर सही पृथ्वी की आयु मालूम करनी है तो यूरेनियम डेटिंग से होता है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं आदम पुल, जो एडम पुल है वो किन दो देशों के मध्य में स्थित है? आपके ऑप्शन हैं ए भारत एवं म्यांमार, बी भारत एवं श्रीलंका, सी भारत एवं नेपाल या डी भारत एवं चीन। एडम पुल या राम सेतु पुल को, एडम पुल को राम सेतु पुल से नाम, राम सेतु पुल के नाम से जाना जाता है। So the correct answer is Bharat एवं श्रीलंका, जो श्री राम जी ने श्रीलंका में प्रवेश करने के लिए बनाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फिफ्टीन नंबर, भारत पृथ्वी पर दिन रात बराबर होती है, यानी किस तारीख को, किस डेट को पृथ्वी पर दिन रात दोनों बराबर होती है? A twenty third September, B twenty first March, C A and B दोनों तिथि को, डी सोलह अगस्त को।
So the correct answer is B, 21 मार्च और 23 सितंबर दोनों दिन दिन रात बराबर होती है पृथ्वी पर, आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 16 नंबर, तीन बीघा कॉरिडोर किसको जोड़ता है? जो तीन बीघा कॉरिडोर है वो किसको जोड़ता है? आपके ऑप्शन है ए भारत एवं श्रीलंका को, बी भारत एवं बांग्लादेश को, सी भारत एवं चीन को, डी भारत एवं पाकिस्तान को। So the correct answer is B, Bharat एवं बांग्लादेश को। तीन बीघा कॉरिडोर भारत एवं बांग्लादेश को जोड़ता है। तीन बीघा कॉरिडोर के बारे में आप कुछ और जान लीजिए। जो तीन बीघा कॉरिडोर है वो भारतीय सीमा में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? भारतीय सीमा में। लेकिन तीन बीघा कॉरिडोर को दोनों ओर से जोड़ने के लिए ये ऐसे कुछ इस तरफ पड़ जाता है, जो यहाँ से बांग्लादेश या इस तरफ पड़ जाता है। मैं अब उस जगह का नाम बता देता रहा हूँ, जो होग्राम है वो दोहग्राम, सॉरी दोहग्राम, जो दोहग्राम है एक तरफ दोहग्राम पड़ जाता थी पड़ जाता है और दूसरी तरफ अंगपोता, जो बांग्लादेश के बांग्लादेश में हो बांग्लादेश के इलाके हैं, ठीक है। और इस जी इसका एरिया है 18 किलोमीटर स्क्वायर, यानी इसका जो एरिया है 18 किलोमीटर स्क्वायर, और इसे तीन बीघा के नाम से जाना जाता है, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं 17 नंबर, भारत एवं पाकिस्तान के बीच शिमला समझौता कब हुआ था? ये क्वेश्चन भी मैंने पिछले वीडियो में कवर कर दिया है, इसके बारे में फुल डिटेल में मैंने उस सो आपके ऑप्शन है ए 1965 में, बी 1972 में, सी 1980 में या डी 1985 में। सो आपके करेक्ट आंसर हो जाएंगे बी 1972 में। मैं फिर बता दे रहा हूं कि उस समय पाकिस्तान के पीएम जो थे जुल्फिकार अली भुट्टो और भारत के इंदिरा गांधी जो उस समय पीएम थी, दोनों ने शिमला में भारत और पाकिस्तान के बीच समझौता किए थे। उस समझौता का नाम था शिमला पैक्ट। क्या था? शिमला पैक्ट। इंग्लिश में उसको शिमला पैक्ट कहते हैं। इस पैक्ट में आपको और कुछ जानना है तो आप गूगल कर लीजिए इस पैक्ट के बारे में, और मैं बता, आप खुद पढ़ लीजिए वहाँ पर जाकर। आप करेंगे तो उस पैक्ट में बहुत से रोचक तथ्य हैं जो आप जानेंगे, ठीक है।
एटीन नंबर, पृथ्वी का सुरक्षा बल्ब यानी सुरक्षा बल्ब किसे कहा जाता है? ए भूकंप को, बी समुद्र तरंग को, सी सुनामी को, डी ज्वालामुखी को। So the correct answer is B यानी सी वेव्स को। सी वेव्स को पृथ्वी का सुरंग सुरक्षा वॉल्व कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं नाइनटीन नंबर, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? जो प्रकाश वर्ष है जो किस चीज के लिए किसका एथी है, मात्रक है? आपके ऑप्शन है ए समय का, बी ध्वनि का, सी दूरी का या डी दबाव का यानी प्रेशर का। So the correct answer is C, C दूरी का। जो दूरी होता है वो प्रकाश वर्ष में लंबी दूरी जो होता है उसे प्रकाश वर्ष में नापते हैं। ठीक है, वन लाइट ईयर यानी वन प्रकाश दूरी कितने के बराबर होती है? तो मैं आपको बता देता हूँ nine point four six one kilo into ten to the power twelve kilometre. आप इसे नोट कर लीजिएगा। One light year, one light year equal to nine point four six one into ten to the power twelve, ten to the power twelve kilometre के बराबर होती है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी नंबर, किसने कहा था कि सूर्य ब्रह्मांड का केंद्र है? आपके ऑप्शन है ए कॉपरनिकस ने, बी गैलीलियो ने, सी आर्यभट्ट या D Brahmagupta. So the correct answer is, जो करेक्ट आंसर है वो ए कॉपरनिकस ने कहा था। ठीक, कि सूर्य है जो ब्रह्मांड का केंद्र है। नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी वन नंबर, चंद्रग्रहण कब लगता है? आपके ऑप्शन है ए जब सूर्य एवं पृथ्वी के बीच चंद्रमा आती है, बी जब सूर्य एवं चंद्रमा के बीच पृथ्वी आती है, सी जब चंद्रमा एवं पृथ्वी के बीच सूर्य आता है, या डी इनमें से कोई नहीं। So the correct answer is B, जब सूर्य एवं चंद्रमा के बीच पृथ्वी आती है तब चंद्र ग्रहण लगता है। नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी टू नंबर, पृथ्वी तथा सूर्य के बीच अधिकतम दूरी चार जुलाई को होती है, इसे किस नाम से जाना जाता है? आपके ऑप्शन हैं ए उपसौर, बी प्रकाशमंडल, सी सौर कलंक या डी अपसौर।
यहाँ पर दो क्वेश्चन उठ सकता है कि वो अधिकतम दूरी किस तारीख को होती है, यानी किस दिन को होती है, जो दिया हुआ है 4 जुलाई को। ठीक है, तो उसे किस नाम से जाना जाता है? सो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, अपसौर यानी aphelion, A A P H E L I O N, aphelion, English में उसे एफिलियन कहते हैं, जिसकी दूरी होती है पंद्रह पॉइंट टू वन करोड़, पंद्रह पॉइंट टू वन करोड़ किलोमीटर। ठीक है, और यहाँ से एक और क्वेश्चन उठ सकता है कि सबसे निकटतम दूरी होती है वो किस दिन को होती है, उसे क्या कहा जाता है? सो मैं बता दे रहा हूँ कि, कि सबसे निकटतम दूरी को उपसौर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उपसौर। निकटतम दूरी यानी नियरेस्ट, नियरेस्ट डिस्टेंस है, नियरेस्ट डिस्टेंस को उपसौर कहा जाता है, यानी पेरीहेलियन, पेरीहिलियन यानी उपसौर कहा जाता है। ठीक है, सो आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.